मित्रों भी आप सबने सम्राट पिठ्थी विराज काये कि यहाँ पर अब यह फिल्म रिलीज नहीं हुई है लेकिन असका एक सो यहाँ पर देखा है अबने अभिनों से प्रख्याद अभिनेता स्री अक्षय कुमार जी ने अभिनों को जिस रूप में पांद करके नकिवल अभिनों के माध्यम से बलकि भारत के अतीत को जोड़ करके जिस एक फिल्म को हम सब के सामने आजादी के अमरित महत्सो वर्स में प्रस्तुत किया है मैं इसके लिए इस फिल्म के जो निर्देशक हैं अक्षे कुमार जी को चंद्रप्रकास दिवेदी जी को अभिनेत्री सुसी मानसी चिलर जी को और सभी कनाकारों का हिर्दे से अभिनतन करता हूं मुझे कई वर्सों के बाद किसी फिल्म को देखने का उसर प्राप्त हुआ है समय भी नहीं रहता है लेकिन अक्सर मेरे मंत्री मंडल की सहयोगी इस प्रकार की फिल्मों को बड़ा पसंद करते थे तो वह लोग कहते थे कि कुछ ऐसा उसर हो लेकिन आप सब जानते हैं कल आधनी प्रधान मंत्री चीवी और आधनी राष्ट पती चीका वे उत्तर प्रदेश दोरा है और एक साथ दोनों का एक जिगे कारिक्रम है में उसी कारिक्रम की तैयारी देखने के लिए प्रात्यकाली चला गया था मेरा प्रयास था कि मैं साड़े ग्यारा वज़े तक यहां पहुंचूंगा मुझे कुछ देरी भी लेकिन मुझे प्रसंता है कि आप सब ने पूरी धैरे के साथ पूरी तैयनवेता के साथ हमारी इन कलाकारों के इध्यास को जोड़ने के इस कारिक्रम के साथ आप सब जुड़े रहे मैं जब कानपुर दिहात में था तो मेरे साथ महां पर मेरे सहोगी मंत्री सिराके सचान वहां पर थे तो जब मैं चलने के लिए हुआ तो उनने कहा कि आज आपने फिल्म देखने के लिए हमें पहली बार कहा और आप हमें यही छोड़ने मैं का चली अपी से मेरे साथ में मैं उनको भी साथ में लेके आया लेकिन मेरे अनुपस्तिती में यहां के शो मौर्याजी थे मेरे मंत्री मंडल के सभी बरिष्ट शयोगी यहां पर इस फिल्म के साथ जुड़े थे और मुझे लगता है कि बहुत अच्छी फिल्म बनाई है परिवार के साथ लोग देख सकते हैं मनुरंजन भी है और इत्यास भी इसके साथ जुड़ा हुआ है और यह फिल्म बहुत कुछ हमें इस बात के लिए प्रेरित करती है कि अतीद के बगार बरतमान नहीं होता है और अतीद की कौन से ऐसी गलतियां है जिन गलतियों का परिमार्जन लगातार 75 वर्सों से हम करते हुए अब आजादी के अम्रित महत्सों वर्स में आये है मित्रों 75 वर्स का एक कालखंड हम सब के लिए चिंतन का कालखंड है आत्माव लोकन का कालखंड है और आगामी 25 वर्स के अम्रित काल का जो आवहान आदिने प्रधानमंत्री जी ने किया है इन 25 वर्सों में हमें भारत को कहां लेके जाना है इस पर अभी से कारियोजना बना कर किसे लागू करने का एक प्रियास हम सब के अस्तर पर होना चाहिए राष्ट उत्थान का जो अविहान है इस राष्ट येग्यमें हम सब के अपनी फूमिका होगी कला अपने अपने एक पृतिवा होती है यह स्वर प्रदत एक विसेष्ट पृतिवा होती है और उस कला को अभी इस संब्राट फिर्थी विराज की रूप में इस फिल्म के माध्यम से इस देश के प्रख्याद अभिनेता सेक्षे कुमार जी की इस अभिनों के माध्यम से हम सब ने इस फिल्म के माध्यम से देखा है मैं यहां पर अक्षे कुमार जी का इस फिल्म के जो डारेक्टर है शिचंदर प्रकास दिवे दीजिए आपने उनके कारे को इस से पहले चानक के से सीरियल के मात्यम से भी देखा है और हैंने तमाम ऐसे कारेक्रम जो हमें राश्टियता के साथ जोड़ता उस कारेक्रमों के म मात्यम से हम लगातार इसका उन्हों करते रहे हैं आज वे स्वेम भी यहां पर उपस्तित वे हैं और सुशी मानसी जी इससे पहले भी भारत माता की इन कलाकारों ने आदने प्रधानमंत्री जी के आवखान पर एक आम जन्वानस से चुड़ी भी तमाम विस्यों को लेकर के फिल्मों का निर्मान किया ये फिल्मे वास्तों में क्यों मनुरंजन के साधर मात्र नहीं है लोग जागरुकता कई भी राष्टी पिर्णा के भी और समाज को एक नई दिसा देने के भी मात्यम बन सकते हैं यह अक्षय कुमार जी ने और उनकी पूरी टीम ने समय समय पे किया है मैं आज की इस वसर पर अपने उत्रब्रदेश वास्यों की ओर से आपकार आपकी पूरी टीम का हिर्दे से अभी नंदन करता हूँ और विश्वास करता हूँ कि यह फिल्म बहुत सीग्र यहां पर हमारी पीच में आएगी उत्तर प्रदेश वासी और देश वासी देखेंगे और उत्तर प्रदेश में इसको टैक्स फ्री करने के भी भुचला इस पर करते हैं जिससे एक कॉमन में भी इस फिल्म को देख करके और इसमेद उत्तर प्रदेश के भी बहुत सारे अस्थन है और उन अस्थलों के बारे में लोगों के मन में एक चागुरुपता भी पैदा होगी तो सौभाई कुरुप से आज हमारा कन्योच इत्र के साथ साथ गोवर के साथ भी जुड़ रहा है और सौभाई कुरुप से कन्योच को जानने और अन्य उत्तर प्रदेश की उन सभी अस्थलों के बारे में जानने का एक उसर भी प्राप्त होगा मैं इस उसर पर एक बार फिर से इस पूरी फिल्म के साथ जुड़े भे अक्षे कुमारची मानसी और उनकी पुरी टीम का मैं उत्तर प्रदेश वासियों की ओर से उत्तर प्रदेश सरकार की ओर से हिरदे से बिनंदन करता हूँ विश्वास करता हूँ कि इस प्रकार की रसनात्मक पिलों के मात्यम से समाज को जागरूप करने समाज को एक नई प्रिणा प्रदान करने कावा निरंतर प्रियास करेंगे उत्तरब्रदेश आसन उनके इस पूरे कारिक्रम के साथ सदेव सकारात्म गूप से उनका सहयोग करने के लिए तत्पर होगी मैं एक बार फिर से आप सभी ने पुड़ी धैरे के साथ फिल्म को देखा है मैं आप कभी हिर्दे से स्वागत भी करता हूँ आपको हिर्दे से धन्यवाद भी देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद आपको हिर्दे से